नमस्कार वन इंडिया में आपका स्वागत है मेरा नाम अभिनाश है अस्ट्रेलिया से बुरी ख़वर है भारते टीम से आ रही है और फैंस को जटका लगने वाला है उमेश यादव पूरी टेस्ट सिरिज से ही बाहर हो गए है इशांद शर्मा पहले ही चोट की वज़े से दौरे पर नहीं आए इसके बाद मुहमद शमी चोट की वज़े से निकल लिए और अब उमेश यादव चोट की वज़े से भारत लौट रहे है इस दौरान बस राहत देने वाली बात ये है कि आपकी टीम ने मिलबन टेस मैच जीता है और उनकी जगार नेटराजन के बतोर बैक अप गेन बाद शामील किये जाने की ख़वर है एनाई के एक सुत्र ने बताया कि उमेश यादव के स्कैन की रिपोर्ट सामने आ गई और वो तिसरा और चौथा मुकाबला नहीं खेल पाएंगे अब ऐसे में उनके अस्ट्रेलिया में रुखने का कोई मतलब नहीं बनता है लिहाज़ा बहतर यही है कि वो भारत लोट जाए उनको बैंगलोर के नेशनल क्रिकेट अकैडमी में रिहाब के लिए जाना पड़ेगा अब उमिश यादव की जगा बैक अप के लिए दो नाम सामने आ रहे हैं पहला शादुल ठाकूत और दूसरा टी नतराजन नतराजन के खेलने के उम्मीदे जादा है पर मिडिया रिपोर्ट्स की माने तो नबदीप सैनी भी टेस्ट मैच में डब्यू कर सकते हैं हलाकि बैक अप में जो भी खेले पर ये जो चोट लगने की समस्या है वो लगातार जारी है जो की अच्छी बात नहीं है ऐसे मगर टीम इंडे अस्टेलिया के साथ सिरीज रीटेन भी करवा लेता है तो बड़ी बात होगी उसके लिए बस एक और टेस्ट मैच जीतने की जरूरत है साथी तिसरे टेस्ट मैच के लिए रोहित शर्मा टीम से जुट जाएंगे भारत और श्टेलिया के बीच चार मैचों की टेस्ट सिरीज का तिसरा मुकाबला साथ जनवरी से लेकर ग्यारे जनवरी के बीच सिडनी में खेला जाएगा मेल बंड में खेले गे दुसरे टेस्ट मैच में भारत ने मेजबान टीम को आठ विक्तों से हरा कर सिरीज में एक एक की बराबरी कर ली चार जनवरी को दोनों टीमें सिडनी के लिए रवाना होने वाली है इस ख़वर में बस इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया के साथ